देश में बनी पहली सेमी बुलेट ट्रेन ट्रेन 18 आज सुभा नई दिल्री रेलवे स्टेशन से प्रयाग राज सुभा आदे घंटे की देरी से पहुँची काज बात यह रहे कि कानपुर से प्रयाग राज तक का करीब 200 किलोमीटर का सफर ट्रेन ने महज 2 घंटे में तय किया आपको बता दे कि नई दिल्री रेलवे स्टेशन से यह ट्रेन शुकरवार आधी रात करीब 12 बचकर 55 मिनट पर रवाना हुई थी और शनिवार सुबह 5 बचकर 42 मिनट पर यह ट्रेन कानपुर जंक्शन पर पहुँची थी यहां 2 मिनट रुकने के बार ट्रेन प्रयाग राज के लिए रवाना हुई सुबह करीब 7 बचकर 48 मिनट पर ट्रेन संगम नगरी पहुँच गई प्रेन ने करीब 6 घंटे 53 मिनट में दिल्ली से परयाग राज तक का सफरताय किया जबकी इसे 6 घंटे 25 मिनट में ही परयाग राज पहुँचना था ट्रेन 18 की ड्रैवर आनंद दिख्शित ने बताया की इसे दिल्ली से कानपुर तक लाने में काफी मजा आया यह दिल्ली हावडा रूट सबसे तेज ट्रेन का है ट्रेन 18 को 27 दिसंबर को ही ट्रायल पर दिल्ली से प्रयागराज जंक्शन पर आना था उत्तर मद्धी रेलवे ने स्पीट सर्टिफिकेट जारी कर दिया था उत्तर रेलवे की ओर से जारी की गई सूचना के नुसार ट्रेन 18 नई दिल्ली स्टेशन से रात 12 बचकर 55 मिनट पर रवाना हुई जो कि सुबह 5 बचकर 18 मिनट पर कानपुर्ण सेंटरल पहुँचने वाली थी लेकिन ट्रेन यहां करीब आजे घंटे लेट पहुची करीब दो मिनट रुकने के बाद ट्रेन वापस प्रयागराज के लिए रवाना हो गई ट्रेन 18 को कुम्भ के दुरान प्रयागराज से नई दिल्ली स्टेशन के मद्दे चलाये जाने की संभावना है हलांकि चर्चा थी कि 29 दिसंबर को इस ट्रेन को नई दिल्ली से वारनासी के मद्दे चलाया जाएगा लेकिन प्रयागराज से वारनासी के मद्दे कई तक नी की दिक्कतों विद्यूती करण रूट का ना होने और स्पीड कम होने के कारण संभव है कि अभी इसे प्रयागराज तक ही चलाया जाए निखिल कुमार पंजाब के इसरी दिल्ली झालाएगा